सो अगर आपने लास्ट लेक्चर मिस किया था तो आप उसको ज़रूर से चेकआउट कर लेना। उसमें हमने देखा हुआ था अबाउट हमारे जो भी कॉन्सेप्ट थे अबाउट लाइक हमारे इंटीजर कांस्टेंट, उससे पहले हमने देखा था string constant, real constant and हमारे जो कैरेक्टर कांस्टेंट थे उनके बारे में हमने देखा हुआ था। सो हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है, चैप्टर नंबर हमारा सेकंड चल रहा है Class 10th computer में, वो है हमारा character set, data type and operator में 6 नंबर टॉपिक डाटा टाइप, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। सो आपको ये बहुत ही अच्छे से समझना है एंड इसका जो यूज़ है वो आपको In फ्यूचर एंड उसके साथ साथ आगे आप कंटिन्यू रखते हो अपना CS subject, computer का सब्जेक्ट, तो आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। सो अगर बात की जाए सी में डाटा टाइप की, सो जो हमारा सी में डाटा टाइप है वो 3 टाइप्स का होता है। पहला होता है प्राइमरी, सेकंड होता है हमारा डिराइव्ड, थर्ड होता है हमारा user defined data type. But आपका जो सिलेबस है उसमें आपको केवल प्राइमरी डाटा टाइप के बारे में पढ़ना है कि प्राइमरी डाटा टाइप कितने प्रकार के होते हैं और वो कौन कौन से होते हैं, ठीक है। और प्रीवियस लेक्चर को अगर आपने मिस किया है तो उसको एक बार आप ज़रूर से पढ़ लेना, क्योंकि उससे ही रिलेटेड यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। सो जो हमारा प्राइमरी डाटा टाइप होता है वो 4 प्रकार का होता है। पहला होता है कैरेक्टर, दूसरा होता है इंटीजर जिसको हम लोग इंट बोलते हैं, और थर्ड होता है हमारा फ्लोट एंड हमारा फोर्थ नंबर होता है डबल, ठीक है। अब देखो डाटा टाइप क्या होता है, उससे पहले आप समझ लो डाटा टाइप के बारे में, ठीक है। डाटा टाइप हमारा जो वैल्यू, अगर हम कोई भी वैल्यू वेरिएबल में स्टोर करते हैं तो हमको कैसे कैसे पता चलेगा कि हम किस वेरिएबल में किस टाइप का वैल्यू स्टोर कर रहे हैं। उसके लिए हमको डाटा टाइप पहले हम लोग डिक्लेयर करते हैं कि वो जो हमारा डेटा है जिसको हम लोग स्टोर कर रहे हैं उसका टाइप क्या है, वह किस प्रकार का डेटा है हमारा, ठीक है। उसको हम लोग यहाँ पे सबसे पहले मेंशन करते हैं, जैसे कैरेक्टर, इंटीजर, फ्लोट, डबल। अगर आपको इन चीज़ों के बारे में पता रहेगा तभी आप वहाँ पे मेंशन कर पाओगे कि हमारा डेटा किस प्रकार का है, ठीक है, इसका टाइप क्या है, इसको हम लोग कैसे कहाँ पे स्टोर करेंगे। तो सबसे फर्स्ट है हमारा कैरेक्टर। तो कैरेक्टर डाटा टाइप क्या होता है, किसी एक वर्ड, संख्या या विशेष चिन्हों को मेमोरी में संग्रहित करने के लिए इस प्रकार के डाटा टाइप का प्रयोग किया जाता है। और ये जो मेमोरी में, कंप्यूटर मेमोरी में 1 बाइट का स्थान घेरता है और इसकी जो वैल्यू की लिमिट है वो 128 से 127 तक होती है, ठीक है। और देखो सेकंड है हमारा इंटीजर, ठीक है, शॉर्ट में इसको इंट बोलते हैं। देखो कैरेक्टर डाटा टाइप जो होता है, मैं आपको थोड़ा बहुत आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ एक बार। जो कैरेक्टर डाटा टाइप होता है उसमें हमारे जो कैरेक्टर होते हैं जैसे A B C D, ये सभी जो कैरेक्टर आते हैं ये इनके अंदर, इसके अंदर हम लोग स्टोर करते हैं। इंटीजर टाइप का जो डाटा टाइप होता है उसमें हमारे जो नंबर होते हैं 1 2 3 4 5 6, वो हम स्टोर करते हैं। फिर उसके बाद आता है हमारा फ्लोट डाटा टाइप और डबल डाटा टाइप। सो अगर हमारा जो फ्लोट डाटा टाइप होता है उसके अंदर हम लोग कौन से नंबर को स्टोर करते हैं, इसके अंदर हम लोग डेसिमल नंबर को स्टोर करते हैं, 1.2, 2.3, 3.4 समथिंग कुछ भी हो सकता है, डेसिमल में होना चाहिए। उसके बाद आता है हमारा double data type. So double data type जो होता है वो फ्लोट डाटा टाइप का जब हमारा लिमिटेशन ज़्यादा कम, मतलब हमारा जो फ्लोट डाटा टाइप है उसकी जो लिमिटेशन यहाँ पे दी गई है, अगर जो हमारा डेटा है वो इस लिमिट से ज़्यादा आता है, उसकी जो डेटा है वो हमारा बड़ा है, तब हम लोग उसके लिए स्टोर करते हैं डबल का। जैसे 2.3 4 5 6 7, अगर इतना लंबा डेटा है, ठीक है, उसकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा है, उसकी जो स्पेस है वो ज़्यादा है, तब हम लोग करेंगे डबल में उसको, डबल टाइप का जो डेटा है वहाँ पे हम लोग स्टोर करेंगे, ठीक है। सो I hope आपको थोड़ा बहुत आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब आते हैं अपने जो भी कॉन्सेप्ट है उसकी तरफ। सो जो हमारा कैरेक्टर डाटा टाइप होता है उसमें एक वर्ड, संख्या या विशेष चिन्हों को मेमोरी में संग्रहित किया जाता है, ठीक है। और इस प्रकार के डेटा टाइप का उपयोग किया जाता है, ये कंप्यूटर मेमोरी में एक बाइट का स्थान जो है फिल करता है और इसकी जो वैल्यू है उसकी जो लिमिट है वो 128 से 127 तक होती है, मे बी यहाँ पे माइनस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा इंट। इंट जो होता है एक पूर्ण नंबर मेमोरी को संग्रहित करने के लिए उपयोग किया जाता है, यह मेमोरी में 2 बाइट का स्थान फिल करता है, ठीक है। इसको भी आप लोग नोट करते चलना। जो हमारा कैरेक्टर होता है वो 1 बाइट का स्थान फिल करता है हमारे मेमोरी में, और जो हमारा इंटीजर टाइप का डेटा होता है वो 2 बाइट का स्थान फिल करता है, और इसका जो लिमिटेशन है वो 32 2 3200 और 32,768 से लेकर के हमारा प्लस माइनस का यहाँ पे रहना चाहिए, ठीक है। थोड़ा बहुत यहाँ पे कंफ्यूजन है, माइनस रहना चाहिए, माइनस से लेकर के प्लस 32,767 तक होना चाहिए। फिर आता है हमारा फ्लोट। फ्लोट में हमारी जो वास्तविक संख्या होती है मेमोरी में स्टोर करने के लिए उपयोग की जाती है, या मेमोरी में 4 बाइट का स्थान घेरता है, ठीक है। फ्लोट जो हमारा डेटा टाइप होता है वो कितना 4 बाइट का स्पेस फिल करता है, और इसकी जो संख्या की लिमिट है वो यहाँ पे माइनस में होनी चाहिए, यहाँ से लेकर के इतनी तक है। और डबल जो होता है हमारा वास्तविक नंबर को ही संग्रहित करने के लिए उपयोग किया जाता है, किंतु इसका उपयोग तब करते हैं जब संग्रहित की जाने वाली जो संख्या है फ्लोट डेटा टाइप की सीमा के बाहर हो जाती है। कंप्यूटर में 8 बाइट का स्थान फिल करता है और इसकी जो लिमिटेशन है वो यहाँ पे इतनी से लेकर के इतनी तक होती है, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट है वो आपको कॉन्सेप्ट समझना इंपॉर्टेंट है कि कैरेक्टर डेटा टाइप अगर हमने कहीं पे डिक्लेयर किया है तो हम लोग वहाँ पे क्या स्टोर करेंगे, वहाँ पे हम लोग कैरेक्टर स्टोर करेंगे, ठीक है। देखो अगर हमने कहीं पर जैसे कैरेक्टर टाइप का अगर हमने कोई वेरिएबल बनाया तो वहाँ पे हम लोग कैरेक्टर ही डेटा स्टोर करेंगे। अगर हमने कोई इंट टाइप का डिक्लेयर किया हुआ है तब हम लोग वहाँ पे नंबर ही स्टोर करेंगे, ठीक है। अगर हमने कोई भी फ्लोट टाइप का डेटा टाइप वहाँ पे डिफाइन किया हुआ है तब हम लोग वहाँ पे फ्लोट टाइप का ही डेटा वहाँ पे स्टोर करेंगे। देखो फ्लोट में यहाँ पे डेसिमल आपको देखने को मिलेगा, इंटीजर में नंबर आपको देखने को मिलेगा, पूर्ण नंबर, कैरेक्टर में एक कैरेक्टर सिंगल कोट्स में, ठीक है। सो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। और नेक्स्ट है हमारा डिक्लेरेशन ऑफ वेरिएबल। वेरिएबल का हम लोग किस प्रकार डिक्लेयर करते हैं, जब मैंने आपको वेरिएबल में भी पढ़ाया था तो उसमें आपको ये चीज़ें बताई थी, बट फिर भी थोड़ा सा इसको रिवीजन टाइप में आप समझ लो।
वेरिएबल के लिए। सो वेरिएबल एक कंटेनर की तरह कार्य करता है जिसमें हम लोग अपने जो भी डेटा है, वैल्यू है, उसमें हम लोग संग्रहित करते हैं, ठीक है। सो सी में किसी भी प्रोग्राम को लिखने के लिए सबसे पहले देखो यहाँ पे डिक्लेरेशन का जो टॉपिक है उसमें आपको समझना है कि किस प्रकार हम लोग डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ऑलरेडी पता है वेरिएबल क्या होता है, ठीक है। अगर नहीं पता है तो थोड़ा सा आप समझ लो कि वेरिएबल क्या होता है। किसी भी प्रोग्राम सी में किसी भी प्रोग्राम को लिखने के लिए सबसे पहले वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ता है, ठीक है। एक वेरिएबल का उपयोग जो है किसी प्रकार के डेटा टाइप के वैल्यू को संग्रहित करने के लिए, स्टोर करने के लिए किया जाता है। मतलब हमारा जो वेरिएबल, एक वेरिएबल क्या होता है, एक कंटेनर की तरह कार्य करता है। कंटेनर मतलब जैसे हमारा बॉटल हो गया, उसके अंदर हम लोग क्या स्टोर करते हैं, वाटर स्टोर करते हैं। उसी प्रकार जो हमारा वेरिएबल होता है उसके अंदर हम लोग वैल्यू स्टोर करते हैं, ठीक है। अब इसका जो डिक्लेरेशन है, मतलब हम लोग कैसे प्रोग्राम में इसको डिक्लेयर करते हैं, उसका लॉजिक ये है कि सबसे पहले हम लोग डेटा टाइप को लिखते हैं कि हमारा जो डेटा हम लोग स्टोर कर रहे हैं उसका टाइप क्या है, ठीक है। टाइप का मतलब इंटीजर है, फ्लोट है, डबल है, कैरेक्टर है, उसका टाइप क्या है। मान लिया हमने उसका टाइप है इंटीजर, इंटीजर को हम लोग INT से डिनोट करते हैं। उसके बाद वेरिएबल, वेरिएबल हम कुछ भी ले सकते हैं, A B C D, आपका नाम कुछ भी ले लो, जो आपको मन कर रहा है वो आप लिख सकते हो। उसके बाद हमने अगर यहाँ पे देखो इंटीजर टाइप का डेटा टाइप लिखा है तो हम लोग इसको ऐसे वैल्यू स्टोर कर देंगे 79, ठीक है। अगर हमने यहाँ पे स्ट्रिंग लिया होता, कैरेक्टर लिखा होता तो उसके लिए अलग से, जैसे हम कोई एक कर लेते हैं, और जैसे हमने कैरेक्टर टाइप का एक डेटा टाइप, फिर उसके बाद सी वेरिएबल, उसके बाद हमने सी यहाँ पर एक स्टोर कर दिया ये, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा ये वर्क करता है। नेक्स्ट लेक्चर हम देखें।